आप मेरे हाथ में जो इस शीट देख रहे हो यह एक IC इंजिन का शीट है यह एक इंडस्ट्रिय लेवल का शीट है तो इंडस्ट्रिय में ऐसे बहुत सारे प्रोड़क्स होते हैं जिनके डिटेलिंग शीट कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं मैं आपको आगे-ागे वीडियो में कुछ और शीट भी दिखाऊंगा और उसके बारे में मैं आपको इंफोर्मेशन भी प्रोड़ करूंगा अगर आप मेकैनिकल इंजिनियर है तो मेकैनिकल डिजाइन इंजिनियर में आप कैसे जल्द से जल्द जॉब पासकते हो क्या आपको मालूम है कि मेकैनिकल डिजाइन इंजिनियर कैसे बन सकते हैं क्या आपको मालूम है कि मेकैनिकल डिजाइन इंडेस्ट्री कितनी बड़ी डिजाइन इंडेस्ट्री है और क्या आप जानना चाहते है कि आज की डेट में मेकैनिकल डिजाइन इंडेस्ट्री में सबसे टॉप वाली इंदस्री कौन सी है आप जो मेरे हाथ में ये शीट देख रहे हो ये पिस्टन, कनेक्टिन रोड और क्रांग शाप का एनलेसिस किया हूँ शीट है कमपनी में इसी तरीके से एनलेसिस किये जाते है इसके बारे में आगे भी आपको बहुत सारा इंफोर्मेशन बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि ये नॉइज़ आप कहा से गेन कर सकते हो कौन सी इसी इंदस्ट्री है जो इस तरीके का इंदस्ट्री नॉइज लेवल का सिलाबस सिखाती है क्या आपको पता है कि mechanical design industry में अगर आपको सबसे ऊची चोटी पर पहुचना है तो आपको क्या करना पड़ेगा और अगर आपको mechanical design engineer बनना है तो कौन से software skills आपको सीखने पड़ेगे मैं आपको बताऊंगा mechanical design field में जॉब मिलने का सबसे आसान तरीका कौन सा है मैं आपको बताऊंगा कि mechanical design industry में सबसे popular softwares कौन से है बिलकुल ही परेशान होनी की ज़रूरत नहीं है अगले चंद ही मिंटों में हम ये सारे राज खोलने वाले है और कुछी समय में मैं आपको mechanical design industry का गुरु मंत्र बताने वाला हूँ मैं अलोक ससाने professional mechanical design engineer और मैं नैनिश्वर धनक software expert मैं मान ही नहीं सकता कि mechanical design industry में recession है और job बिलना बहुत ही मुश्किल है सबसे पहले चान लेते हैं कि mechanical design industry कितनी बड़ी है सबसे पहले रोजाना यूज होने वाली चीजों से शुरू करते हैं जैसे कि U-pin है, stapler है, pen है, ink है, shirts के button है, तो यह सारे चीजे बनाने के लिए machines लगती है रोजाना हम जो कपड़े पहनते हैं वो कपड़ा और बनाने के लिए और सिलाने के लिए भी machinery लगती है इंडिया की textile industry world में top industry में गिनी जाती है घर में use होने वाले home appliances जैसे कि refrigerator है, cooler है, fan है, TV है यह सारी चीजे manufacture की जाती है इंडिया में सबसे ज़्यादा home appliances की demand है इतना ही नहीं हम जो mobile used करते है, laptop used करते है और computer used करते है उन्सका भी nano level पे components का manufacturing होता है इंडिया की telecom industry बहुत अच्छी तरह कैसे अभी growth कर रही है हम जिसमें रोजणा travels करते हैं, जैसे bike हो गई, car हो गई, bus हो गई, helicopters, aeroplanes यह सारी चीजे, यह सारे products बनने के लिए बड़े-बड़े plans डाले जाते है इंडिया का transportation industry जो है उसका बहुत ही खास contribution है इंडिया की GDP growth में हम जिस road से traveling करते हैं, जिस bridge से traveling करते हैं, जिस घर में रहते हैं वो बनाने के लिए जो earth more machines लगती है जैसे की crane, bulldozer, road roller यह बनाने के लिए भी machinery लगती है इंडिया का infrastructure industry जो है वो अभी बहुत अच्छे तरीके से तेजी से growth कर रहा है हम जिस बरतन में खाना खाते हैं, जैसे की दावा हो गया, या फिर spoon हो गया, कटोरी हो गया, चमच हो गया तो यह सारे चीजे बनाने के लिए mass production industries की जरूरत होती है, आज इंडिया में जैसे जैसे population बढ़ते जा रहा है, वैसे वैसे steel industries का भी तादात बढ़ते जा रहा है बीमार होने के बाद जो दवाई हम खाते हैं और खेती में जो pesticides यूज़ करते हैं, उसे बनाने के लिए chemical industry बनाई गई है, इंडिया में pharmaceutical industry भी बहुत अच्छी तरेके से ग्रोथ कर रही है यह सब के बाद हम power industry को कैसे नजरांदाज कर सकते हैं, आपके धर में जो बिजली आती है, वो ऐसे ही नहीं आती है हमारो जो सिपाई बारत देश की रक्षा करता है, उनके पास जो अत्यादूनिक हत्यार रहते हैं, जैसे कि ग्रेनेट्स, राइफल्स, बंदूग, यह बनाने के लिए भी ammunition factories होती है आज हमने दुश्मन का satellite गिराने के लिए missile बनाया है, इतना ही नहीं हमारे बहुत सारे satellites आज अंतरिक्ष में घुम रहे हैं, तो इंडिया इसमें अपना वर्चस दिन बदिन बढ़ा रहा है हम जो सौधिष्ट खाना काते हैं, जैसे कि डाल, चावल, तेल, सबजिया, यह सारे फूर प्रोसेसिंग से प्रोसेस्ट होके आते हैं इंडिया का agriculture unit, इंडिया के GDP growth में 20% की हिस्सेदारी निवाता है ऐसे बहुत सारे industries है, जैसे paper industries हो गया, plastic industries हो गया, cosmetic industries हो गया, multimedia industries हो गया ऐसे बहुत सारे industries रहते हैं, इतना ही नहीं अपना जो digital industry है, वो दुनिया के digital industry में लगबख 80% तक का contribution रखता है यह judge करना बहुत ही मुश्किल है कि mechanical design industry कितनी huge है, इसमें mechanical design engineer का बहुत ही बड़ा योगता है और job की इसमें कोई भी कमी नहीं है यस अलुक सर, यह तो सच बात है कि आजकल digitalized industry बढ़ रही है, digitalized industry बढ़ने की वच्छे से software की बहुत ज़्यादा demand है चलो ता भी हम जानते कि mechanical design में कैसे computer में product design किया जाता है mechanical design industry में 3 departments में काम चलता है, जो की CAD, CAM और CAE कहलाते है CAD इसमें machine का 3D modeling किया जाता है CAM में उसका manufacturing code generate किया जाता है और CAE में उसका failure analysis किया जाता है CAD में मतलब 3D modeling में कटिया, क्रियो, Solidworks, NX CAD, Autodesk Inventor जैसे software यूज किया जाते है CAM में मतलब computer added manufacturing में NX CAM, Dell CAM जैसे software यूज किया जाते है और last में CAE, computer added engineering इसमें ANSYS Workbench, ANSYS Fluent, NX Nastran, Hypermix जैसे software यूज किया जाते है अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैसे product design and manufacturing होता है अब एक example के तोर पे consider करते कि Tata TIA को कैसे बनती है Tata ने सबसे पहले consider करते कि Tata TIA को का model परपस ब्रॉइंग है Tata ने सबसे पहले इसका एक design consider किया, design final किया उस design में उन्होंने car में जितने भी components है यह सारे components consider किया जैसे कि dashboard, headlights, bumper, then tires, then engine, chassis ऐसे बहुत सारे components का Tata ने सबसे पहले design final किया जब ही design final हुआ तब Tata ने वो design किले अपना plant design किया सबसे पहले फिर जब यह manufacturing का या फिर design का बात आता है तब इसमें से only 10% components Tata खुद manufacture करती है और 90% components के लिए Tata vendors को hire करती है अब Tata suppose, for example, इसमें जो यह tires use किये गए Tata Tiago के model में, यह Goodyear Company के tires है अब Tata ने क्या किया, कि यह जो tire का design है वो Goodyear Company को hand over किया अब Goodyear Company ने इस design और quantity के हिसाब से अपना plant सबसे पहले design किया और फिर उन्होंने उसके लिए special purpose machine यूज किया अडिलास्ट टाटा के पास यह सारे windows से components आते हैं और फिर टाटा अपने assembly plant में यह सारे components को assemble करके फाइनली अपना Tata Tiago model assembled करता है और तब जाके बनती है अपकी Tata Tiago car तो लगबग हजारों की तादात में machines design की जाती है machines manufacture की जाती है इसी तरह से refrigerator, mixer, air cooler, water cooler, fans, tv, shoes है यह सारे चीज़े बनाने के लिए 500 से 1000 vendors company जुड़ जाती है जितने जादा vendors company जुड़ जाती है उतनी जादा opportunities open होती है जैसे ही market में नया product बनता है तो इसका मतलब और नये job opportunities open हो जाते है आज का जो दौर है, आज के दौर में सारे की सारी industries automated industries हो गई है अभी automated industries है तो इसका मतलब वो software के बिना तो automated हो नहीं सकती तो अगर आपको software सीखना है तो आप 10-15 दिन में किसी भी institute में एक software सीख सकते हो software सीखने के बाद जब आप job के लिए apply करते हो तो आपको job में भी नहीं मिल पाता है तो job ना मिलने का एक simple सा reason होता है कि जब भी आपका interview होता है आप वो interview crack नहीं कर पाते हो interview क्योंने crack कर पते हो उसका एक main reason है कि वहाँ पे आपको जो technical round लिया जाता है तो technical round में आप fail हो जाते हो technical round में fail होने की simply एक यही वज़ा है कि वहाँ पे जो आपको products model test के लिए दिये जाते हैं आपसे expectations होते हैं वो products आप नहीं कर पाते हैं और बागी के जो institute से जो कि आपको job दिलाने का वादा करते हैं तो उस वादे में fail हो जाते हैं तो इसके बारे में चिंता करने की ज्यादा जोरूत नहीं है cat center design studio एक ऐसा training institute है जो आपको industrial level के projects सिखाता है और आपसे बहुत सारे industrial level के products बनवा के भी ले लेता है जैसे कि हमने देखा कि mechanical design industry में बहुत सारे industries working करते हैं जैसे कि telecom industries है automobile industries है power plant industries है तो इनके बहुत सारे products हम used करते हैं तो यह सारे components इनका इतना बड़ा units रहते कि इसमें company में तीन departments में इनका काम किया जाता है इसमें first होता है CAD, CAM and CAE यह तीनों departments में इसका काम किया जाता है उसमें जो सबसे पहला department है CAD, computer added design तो यह जो CAD department है इसमें 3D modeling के software साते हैं अभी जैसे कि सर ने अभी बताया कि अपना जो design industry है यह बहुत ही ज्यादा huge design industry है और मैं आपको बताऊं कि इतने बड़े huge design industry में सिर्फ चार ही ऐसे 3D modeling के software से जो कि बहुत ही ज्यादा popular है वो जो चार software से उसमें आता है CATIA, CRIO, SOLIDWORKS and NX CAD यह चार software यह बस मतलब 4 software है जो सबसे ज्यादा popular software से इस design industry में Yes and CAE में भी same, popular software में consider किया जाते हैं ANSYS Workbench, NX Nastran and Hypermesh CAD में जो products, CAD में जो modeling किया जाता है उसका failure analysis CAE में किया जाता है अभी मैं आपको बताता हूं कि software सीखना कैसे है हमेशा से हमसे एक गलती हो जाती है, हमेशा एक गलती हो जाती है कि हम जब भी software सीखते है तो हम उस software में command सीखते हैं, हम वो command-wide software सीखते हैं लेकिन यह गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, अगर आपको software सीखना है तो straightforwardly आपको software application basis पे ही सीखना है आपको software में real time parts, real time projects, real time products ही बनाने हैं अब ही real time parts, real time projects का मतलब क्या होता है कि अगर आपको कोई software सीखना है तो software में आपको engine बनाना है, उस software में आपको shoes बनाना है, उस software में आपको pen बनाना है उस software में आपको car का body बनाना है, CPU बनाना है, desktop बनाना है, mobile बनाना है, TV, refrigerator, mixer यह जो सारे की सारे products है, parts है, यह parts आपको real-time softwares में बनाने हैं. Yes, exactly. जैसे सर्थ ने बताया, real-time applications के basis पे आपको कोई पी software सीखना है. तो same, यहाँ पे मेरे पास यह जो sheets है, यहाँ पे break disk का thermal analysis किया है, जो कि एक real-time applications है. उसके बाद यहाँ पे piston, connecting rod, crank sharp, यह assembly का dynamic analysis किया गया है. Then, यह जो spur gear है, इसका भी structure प्लस thermon analysis किया गया है. तो इस type के आपको real-time applications के basis पे कोई पी software सीखना है. अगर आपको software सीखने हैं, और जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि आपको software अगर सीखना है, तो product basis पे, application basis पे सीखना है. तो मेरे पास पूछ sheets है, जो मैं दिखाता हूँ. अभी अगर आपको software सीखना है, software में बनाना है, तो आपको software में directly engine बनाना है. और यहाँ पे आपको यह जो engine है, यह engine assemble किया गया है, इसका मतलब यह है कि हर एक software के जैसे feature रहता है, तो हर एक software के feature के वज़े से यह engine बनाने के लिए 4 के 4 भी software यूज़ किये गये होंगे, ऐसा हम बोल सकते हैं. तो इसलिए आपको directly product wise ही उस software में सीखना है, आपको यह real time उसमें draw करना है, देन उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो second sheet है, यह है suspension assembly, rear suspension assembly, तो आपको software में directly यह part यह assembly बनानी है, खुद बनानी है, देन उसके बाद यह CPU का unit है, तो यहाँ पे जो CPU का unit दिखा आपको software में बनाना है, इसके लिए कौन सा command use होता है, वो सिर्फ command सीखना है, ऐसा नही है, देन उसके बाद आपको यह plastic का tank है, यह plastic का tank आपको software में बनाना है, देन उसके बाद यहाँ पे जो आप देख रहे हो, एक PC का mouse है, तो mouse का design कैसे software में बनाते है, वो आपको directly draw करके ही देखना है, खुद, और उसके बाद, मैं और एक बाद यहाँ पे आपको ध्यान में डालना चाहता हूँ, कि जब भी आप detailing करते हो, तो आपको detailing इतना in depth में करना चाहिए, आपको इतना in depth में detailing आना चाहिए, क्योंकि यह जो आपका detail drawing रहेगा, यह drawing directly manufacturing floor को जाने वाला है तो इसमें आपको हर एक views वगरा दिन, उसके साथ जो हम हमेशा जो भोल जाते हैं कि उसमें dimensional accuracy का जो part रहता है, एक बहुत ही बड़ा part है, जीडियेंटी करके, geometrical dimensioning and tolerancing, तो उसका use करके आपको पूरा का पूरा detailing करना है, तो इतना in depth में आपको detailing करना चाहिए, आपने, यह बहुत easy होता है software सीखना, जैसे कि आप कोई कार सीखते हो, आप कोई two-wheeler सीखते हो, इसी यह software सीख सकते हो, यह software बहुत smart होते है, मतलब कि जब भी आप यह software सीखते हो, तो इस software आपको पताता है कि आपको किसी भी command को कैसे use करना है, आप कही पर भी गलती करते हो, तो इ डरनी की कोई भी बात नहीं है, आपको ये software बहुती आप enjoy के साथ ये आसानी से सीख सकते हैं मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ कि अगर आपको software सीखना है तो आपको software application के basis पे ही सीखना है किसी ने बहुत ही अच्छा कहा है, जज़बा है, जुनून है, हिम्मत है, होसला है, अपने हर एक सवाल का तो खुद ही एक जवाब है डर मत मेरे दोस्ट ये फासला देखके, खुद ही नजदिक आये की मंजिल तेरा ये होसला देखके बहुत सही कहा है अलोक सर, अंत में मैं बस यही कहना चाहूँगा कि Cat Center Design Studio स्टूड़न्स को अपने ड्रीम्स तक पहुंचाने में मदद करता है मैं नैमिश्वर धनक और मैं अलोक ससाने भलोक स्टूड़न्स को एक अलोक स्टूड़न्स को अंत मैं लूओर बदिक globalization